नमस्कार दोस्तों, लाउड Study पे आपका स्वागत है। आज हम लोग SSC Delhi police constable भर्ती परीक्षा 2020, जो कि नोटिफिकेशन ssc के द्वारा 1 अगस्त 2020 को जारी किया गया था, जिसमें 5846 पद महिला पुरुष मिलाकर उसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में दूंगा। ठीक है, अगर आपको इस वीडियो में कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, तो आप कमेंट बॉक्स में वो क्वेश्चन पोस्ट कर दीजिए, आपके कमेंट का आंसर शीघ्र से शीघ्र दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सो, ये जो पोस्ट है ये constable executive male and female in Delhi police के लिए जो है ये पोस्ट का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और जो है इसमें इम्पोर्टेंट डेट जो है वो देख लीजिए। स्टार्टिंग डेट और टू अप्लाई ऑनलाइन है वो 1 अगस्त 2020 है। Closing date to apply online जो है वो 7 सितंबर 2020 है। ठीक है, online fee payment last date जो है वो 9 सितंबर 2020 है। Offline fee payment last date जो है वो 14 सितंबर 2020 है। और एडमिट कार्ड कब से अवेलेबल हो जाएगा, तो नवंबर 2020 से एडमिट कार्ड अवेलेबल हो जाएगा। और ऑनलाइन एग्जाम डेट जो है वो 27 नवंबर 2020 से 14 दिसंबर 2020 के बीच में होगा। ठीक है, ये सारे इम्पोर्टेंट डेट हैं। सो नीचे जो है नोटिफिकेशन में मैं लिंक दे दूंगा अपने वेबसाइट का, सो आप वहां जाके फिर से एक बार इसको रिवाइज कर सकते हैं कब कौन से डेट में क्या करना है। ठीक है, अब एप्लीकेशन फ़ी देख लेते हैं। तो एप्लीकेशन फ़ी जो है एस सी एस टी के लिए वो कुछ नहीं, उनको चार्ज लगेगा, जीरो है। फीमेल जो भी किसी भी कैटेगरी के हैं, चाहे वो जनरल हैं, एस सी एस टी हैं, ओ बी सी हैं, उन सब के लिए जीरो है, कोई फीस नहीं है। और जनरल ओ बी सी जो है उनके लिए सौ रुपये का जो है फीस रखा गया है, एप्लीकेशन फ़ी जो उनको जमा करना है। ठीक है, अब पेमेंट मोड क्या हो, होगा एप्लीकेशन फ़ी का, तो पेमेंट मोड की बात करें तो you can pay the examination fee through debit card, credit card, net banking और pay the exam fee through S B I e challan mode. ठीक है, तो आप डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से या फिर ऑफलाइन अगर आपको पे करना है तो S B I e challan mode से आप पे कर सकते हैं। ठीक है, अब एज लिमिट देख लेते हैं। तो मिनिमम एज जो है वो 18 साल होना चाहिए। कब से, तो 1/7/2020 को जो है 18 साल होना चाहिए मिनिमम, और मैक्सिमम जो है वो 1/7/2020 को 25 साल होना चाहिए। और इसमें क्राइटेरिया में एज रिलैक्सेशन भी है, वो आप नोटिफिकेशन आपको लिंक में डिस्क्रिप्शन में नोटिफिकेशन का लिंक मिल जाएगा, वहां जाके पूरा रिलैक्सेशन के बारे में जानकारी ले सकते हैं। अब जो है पे स्केल की बात करें तो ये पे लेवल थ्री का स्केल यहाँ पे मिलेगा, जो कि इक्कीस हजार सात सौ रुपये से sixty nine thousand hundred rupees के बीच में होगा, ठीक है, इसका पे स्केल। अब बात करते हैं टोटल कितनी वैकेंसियां हैं, ठीक है। तो टोटल जो है वो पाँच हजार आठ सौ छियालीस वैकेंसी है, ठीक है। अब किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी है वो आप यहाँ देख सकते हैं। कांस्टेबल के लिए जो है सोलह सौ इक्यासी, you R, E W S तीन सौ तैंतालीस, यहाँ सारे डिटेल्स दिए गए हैं। टोटल जो है कांस्टेबल मेल जो है वो तीन हजार चार सौ तैंतीस पोस्ट है। कांस्टेबल जो है मेल जो कि एक्स सर्विसमैन कैटेगरी से हैं वो दो सौ छब्बीस है। कांस्टेबल मेल जो है ये भी एक्स सर्विसमैन कमांडो से हैं दो सौ तैंतालीस, और फीमेल जो है कांस्टेबल वो उन्नीस सौ चौवालीस। तो टोटल जो है पाँच हजार आठ सौ छियालीस वैकेंसी जो है आई है। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लें तो पहला तो हर एग्जाम का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है candidate must be a citizen of India, ठीक। सेकंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि आप टेन प्लस टू पास होने चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से या बोर्ड से, ठीक है, चाहे वो बिहार बोर्ड हो, चाहे यूपी बोर्ड हो, चाहे वो सीबीएसई हो, चाहे वो आईसीएसई हो, किसी भी, चाहे वो एनआईओएस हो, उससे टेन प्लस टू पास होने चाहिए, ठीक है। अब तीसरा क्राइटेरिया जो है वो सिर्फ मेल कैंडिडेट के लिए ये क्राइटेरिया है कि मेल कैंडिडेट के पास एक वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना जरूरी है, जो कि सिर्फ मेल कैंडिडेट के लिए है, ना कि फीमेल के लिए। अब अप्लाई कैसे करना है तो ये लिंक दिया हुआ है लास्ट में, डिस्क्रिप्शन में भी आपको ये लिंक मिल जाएगा, इस पे जाके एप्लीकेशन को अप्लाई करना है, ठीक है। और एप्लीकेशन से पहले एक नया रेगुलेशन आया है, उसको ध्यान में रखिएगा कि इस बार जो है फोटोग्राफ में चेंजिंग हुई है। The one time registration process requires you to upload upload a recent photograph, ठीक है, जो कि तीन महीने से पुरानी नहीं होनी चाहिए। मीन्स तीन महीने के अंदर की कोई भी फोटोग्राफ आपको अपलोड करनी है, जो कि जेपीईजी फॉर्मेट में होनी चाहिए और जो 20 केबी से 50 केबी तक के बीच में होनी चाहिए। और इमेज का डायमेंशन जो है वो 3.5 3.5 सेंटीमीटर से 4.5 सेंटीमीटर के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। और फोटोग्राफ में आप ना कैप पहन सकते हैं ना चश्मा लगा सकते हैं, दोनों कान आपका विजिबल होना चाहिए, ठीक है। और जब वो फोटोग्राफ लिया गया है तब का डेट उस पर लिखा होना चाहिए। ये क्राइटेरिया आपको फुलफिल करना है, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा जब आप फोटो लगा रहे होंगे या एप्लीकेशन भरते समय जो फोटो दे रहे होंगे वो इस क्राइटेरिया पे फुलफिल करना है, नहीं तो आपका एप्लीकेशन रिफ्यूज कर दिया जाएगा, ठीक है, वैलिड नहीं माना जाएगा। अब लेवल्स ऑफ एग्जामिनेशन देख लेते हैं। तो चार लेवल है एग्जामिनेशन का, ठीक है। पहला लेवल जो है वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है। दूसरा लेवल जो है वो फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट है, जिसको पीईटी भी कहते हैं। तीसरा लेवल जो है वो फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट है, जिसको पीएमटी कहते हैं। और चौथा लेवल जो है वो मेडिकल एग्जामिनेशन है, ठीक है। तो पहला लेवल जो है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन, उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे जो वन वन मार्क के ईच क्वेश्चन रहेंगे और उसमें टोटल सौ क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। अब देख लीजिए टोटल जो टाइम होगा इस कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन के लिए वो नब्बे मिनट का होगा, ठीक है। उसमें पार्ट ए जो है जनरल नॉलेज या करंट अफेयर्स रहेगा जो कि 50 मार्क्स का होगा और उसमें 50 क्वेश्चन रहेंगे। और जो पार्ट बी रहेगा वो रीजनिंग रहेगा जिसमें कि 25 क्वेश्चन होंगे 25 मार्क्स के। और पार्ट सी जो रहेगा वो न्यूमेरिकल एबिलिटी रहेगा जिसमें 15 क्वेश्चन रहेंगे 15 मार्क्स के। और पार्ट डी जो रहेगा वो कंप्यूटर रिलेटेड रहेगा, जैसे computer fundamental, M S Excel, M S Word, communication, internet, W W W N W W and web browser E T C. ये 10 मार्क्स के रहेंगे, 10 क्वेश्चन, ठीक है। और इन चारों को मिला के जो है आपको 90 मिनट दिया जाएगा 100 क्वेश्चन करने के लिए। और साथ ही इसमें निगेटिव मार्किंग रहेगा जो कि 0.25 मार्क्स ईच रॉन्ग, हर गलत जवाब पे 0.25 मार्क्स जो है एक बटे चार नंबर जो है आपका डिडक्ट हो जाएगा, ठीक है। And candidates are therefore advised to keep in mind while answering the question. इसलिए कह रहा है आपको कि आप लोग को आंसर टिक मार्क करने से पहले एक बार सोच लेना चाहिए, इसलिए करेक्ट आंसर ही आपको आंसर देना है क्योंकि निगेटिव मार्किंग है इसलिए। अब जो है ये एग्जाम जो रहेगा हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा और जो क्वेश्चन पेपर रहेगा वो मैट्रिकुलेशन लेवल का रहेगा। देखिए एलिजिबिलिटी आपको इंटर का कह रहा है, इन ठीक है, इंटरमीडिएट का, लेकिन जो क्वेश्चन पेपर रहेगा वो मैट्रिकुलेशन लेवल तक का ही रहेगा, ठीक है। अब इसके बाद जो है फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट होगा, जो इसमें कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में पास होंगे उसके बाद ही वो फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट में जा सकते हैं। अब फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट में दो एक मेल के लिए एक फीमेल के लिए। मेल के लिए जो क्राइटेरिया है वो है कि पहले क्या होगा, रेस होगा, ठीक है, 1600 मीटर का रेस होगा। अप टू थर्टी ईयर्स जो है उनको छः मिनट में ये रेस पूरा करना है। तीस से चालीस साल के लोगों को सात मिनट में और चालीस साल से ऊपर के लोगों को आठ मिनट में। अगर आप रेस में क्वालिफाई करते हो तभी आप आगे लॉन्ग जंप में जा सकते हो, अगर रेस में डिस्क्वालीफाई कर गए तो आगे आप नहीं जा सकते। तो सबसे पहला स्टेज जो है आप कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन क्लियर कीजिए, उसके बाद आपको रेस में क्वालिफाई करना है 1600 मीटर। सो, जब रेस में क्वालिफाई कर गए तब आप मूव करेंगे नेक्स्ट लेवल पे जो कि long jump and high jump है। यहाँ आपको तीन तीन चांस दिया, दिया जाएगा, ठीक है, लॉन्ग जंप के लिए भी और हाई जंप के लिए भी। अगर आप तीस साल के तीस साल से कम के हैं या तीस साल तक के हैं तो चौदह फीट लॉन्ग जंप के लिए है और तीन फीट नौ इंच जो है हाई जंप के लिए, ठीक है। तो ये क्राइटेरिया आपको तीन बार मौका दिया जाएगा। एक बार भी अगर आप इस क्राइटेरिया को फुल फिल कर दिए तो आप सेलेक्ट सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। उसी तरह फीमेल कैंडिडेट के लिए भी जो है अप टू थर्टी इयर्स के लिए जो है सोलह सौ मीटर का रेस जो है आठ मिनट में होना चाहिए। तीस से चालीस साल के लिए नौ मिनट में सोलह सौ मीटर और एबव चालीस साल के लिए दस मिनट में। और अगर आप सोलह सौ मीटर क्वालिफाई करते हैं उसके बाद ही आप लॉन्ग जंप और हाई जंप में जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आप इसमें क्वालिफाई कर जाते हैं फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट में, ठीक है, फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट में अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो आप मूव करोगे फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट में, ठीक है। फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट में आपका हाइट और चेस्ट नापा जाएगा, ठीक है। हाइट में मिनिमम मेल कैंडिडेट के लिए 170 सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है, जिसमें कि जो है मिनिमम 170, लेकिन रिलैक्सेशन अप्लीकेबल है एससी एसटी लोगों के लिए, एक्स सर्विसमैन लोगों के लिए, ठीक है, ये एप्लीकेबल है। ये आप नोटिफिकेशन में जाके डिटेल में देख सकते हैं, ठीक। नॉर्मली जो है वो होना चाहिए 170 सेंटीमीटर, ठीक है। और चेस्ट जो होना चाहिए वो 81 centimetre with minimum of 4 centimetre expansion, 81 centimetre का होना चाहिए, लेकिन जब एक्सपेंड करें आप तो 85 सेंटीमीटर तक आपका चेस्ट होना चाहिए, ठीक है। ये मेल के लिए है, ठीक है। फीमेल के लिए जो मेजरमेंट क्राइटेरिया रखा गया वो है हाइट जो है 157 सेंटीमीटर होना चाहिए, जिसमें इसमें भी रिलैक्सेशन रिलैक्सेशन जो है वो एप्लीकेबल है, ठीक है। रिलैक्सेशन से रिलेटेड वीडियो बहुत बड़ा हो जाता है, इसलिए रिलैक्सेशन से जो भी रिलेटेड चीजें हैं वो आप नोटिफिकेशन में जाके देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आप इसको क्वालिफाई कर जाते हैं फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट को, तो आपका मेडिकल एग्जामिनेशन लिया जाएगा, ठीक है। बाकी मैंने सारा इसमें बता दिया है क्या एज क्राइटेरिया है, कैसे एग्जाम होगा, किस लेवल का क्या सैलरी है, ठीक है, सारा कुछ यहाँ दे दिया है। यहाँ लास्ट में मैंने चार तीन लिंक दे दिया है कैसे अप्लाई करना है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक दिया हुआ है और ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, ठीक है। तो आप लोग जाके चेक कर सकते हैं। अगर फिर भी आपको कोई डाउट हो या फॉर्म भरने में कोई भी मुश्किल हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं शीघ्र से शीघ्र उसका जवाब देने का कोशिश करूंगा। धन्यवाद दोस्तों। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि अगर कोई नया जॉब अगर मैं वीडियो के रूप में आप तक पहुंचाना चाहूं तो आप लोग इजीली उसको देख सकें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।